नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Today में आपका स्वागत है। सऊदी अरब के साथ साथ देश दुनिया की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए बने रहें हमारे साथ और जानिए खबरों को तफसील से। सऊदी अरब में कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। ताज़ा अपडेट के मुताबिक सऊदी अरब में COVID-19 से 11 लोगों की मौत हुई है। इसके साथ ही एक लोग कोरोना से संक्रमित हुए हैं। नए मामलों की बात करें तो 44 Riyadh में, 32 मक्का में, 26 पूर्वी प्रांत में, 16 मदीना में, 3 नजराना में और 2 Jazan में दर्ज किए गए हैं। Kingdom में रिकवरी की कुल संख्या बढ़कर अब 3,60,848 हो गई है। Kingdom में अब तक कुल 6,112 लोग वायरस के शिकार हो चुके हैं। COVID-19 को लेकर सऊदी अरब अब काफी संजीदा है, लिहाजा कोरोना के टीका को लेकर लगातार नजरें बनाए हुए था। लेकिन अब साल 2020 के अंत से पहले Pfizer के अलावा एक दूसरे टीका के लिए लाइसेंस जारी कर सकता है। हेल्थ डिपार्टमेंट के मुताबिक अब तक 3 लाख से अधिक लोगों को टीकाकरण के लिए पंजीकृत किया गया है। मंत्रालय की योजना दूसरे शहरों में टीकाकरण केंद्र स्थापित करने की है ताकि रोजाना 10,000 टीकाकरण किए जा सकें। वैक्सीनेशन के 3 चरणों के परीक्षण के बाद सभी लोगों के लिए निःशुल्क वैक्सीन की घोषणा की गई है। गौरतलब है कि सऊदी अरब वैक्सीन के उपयोग को मंजूरी देने वाला दूसरा खाड़ी देश है, जिसे बहरीन के बाद अमेरिकी फार्मास्यूटिकल दिग्गज Pfizer और उसके जर्मन पार्टनर बायोएनटेक ने तैयार किया था। Crown prince Mohammed bin Salman, deputy premier और रक्षा मंत्री ने स्वास्थ्य और फार्मास्यूटिकल क्षेत्रों के सभी श्रमिकों की जमकर तारीफ की है। क्राउन प्रिंस ने स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की कोशिशों की सराहना की है, जिन्होंने कोरोना वायरस महामारी का मुकाबला करने के लिए शानदार और पेशेवर तरीके से काम किया है। इस बीच स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने क्राउन प्रिंस से स्वास्थ्य और दवा क्षेत्रों में श्रमिकों को मिलने वाले समर्थन और रुचि की सराहना की है। सऊदी अरब में corona vaccine के लिए आधिकारिक रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। सऊदी अरब स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक अब तक करीब 3 लाख से अधिक लोगों ने वैक्सीन प्राप्त करने के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। सऊदी अरब स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक अगले महीने से राज्य के सभी क्षेत्रों में टीकाकरण अभियान शुरू कर दिया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता डॉक्टर मेजेन हसनैन के मुताबिक रजिस्ट्रेशन शुरू होने की घोषणा के साथ ही राज्य में अब तक करीब तीन लाख से अधिक लोगों ने वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। राज्य में कोरोना वैक्सीन का वितरण रजिस्ट्रेशन के आधार पर किया जाएगा। सऊदी अरब पर ईरान समर्थित Al Houthis आतंकी संगठन ने तीन प्रोजेक्टाइल मिसाइल से हमला किया है। तीनों मिसाइल सऊदी के जाजान प्रांत में स्थित अल हर्थ गवर्नमेंट हॉस्पिटल से कुछ मीटर की दूरी पर गिरे हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपीए ने इसकी जानकारी दी है। फिलहाल Al Houthis आतंकी संगठन द्वारा किए गए इस हमले में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं मिली है। सऊदी जाजान प्रांत के सिविल डिफेंस के प्रवक्ता मोहम्मद बिन याहिया अल घामदी ने बताया कि ईरान समर्थित Al Houthis आतंकी संगठन ने तीन प्रोजेक्टाइल मिसाइल से हमला किया है। उन्होंने कहा कि तीन में से एक प्रोजेक्टाइल मिसाइल अल हरत जनरल अस्पताल से एक मीटर की दूरी पर एक खुले क्षेत्र में गिरा, जबकि अन्य दो प्रोजेक्टाइल मिसाइल बिना किसी को नुकसान पहुंचाए दूसरे खुले क्षेत्र में गिर गया। गौरतलब है कि इससे पहले भी नवंबर महीने में जेद्दाह के एक तेल टैंकर पर बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया गया था। यूएई के उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और दुबई के शासक शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने famous social media app TikTok join कर लिया है। उन्होंने tiktok पर एक वीडियो के साथ अपनी शुरुआत की है, जिसमें उनकी अपनी आवाज है। शेख मोहम्मद के वीडियो अपलोड होते ही उनका वीडियो वायरल हो गया। शेख मोहम्मद यूएई के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सबसे अधिक फॉलो किए जाने वाले नेताओं में से एक हैं। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम द्वारा वीडियो अपलोड किए जाने के कुछ देर बाद ही वीडियो पर नब्बे हजार से अधिक लाइक, अट्ठारह हजार से अधिक कमेंट और चौबीस सौ से अधिक शेयर मिले। शेख मोहम्मद ने विशेष रूप से युवा पीढ़ी के साथ जुड़ने के लिए tiktok ज्वाइन किया है। कुवैत कस्टम विभाग को बड़ी कामयाबी मिली है। जी हां, कुवैत बॉर्डर पर तैनात प्रशासन ने कहा है कि 40 फुट का एक कंटेनर खाड़ी के राज्यों में से सुआवीक बंदरगाह पर आया था, जिसमें लगभग 650 हजार डिब्बों में 4 मिलियन बैग तंबाकू थे। गौरतलब है कि कानूनों के अनुसार वाणिज्य और हेल्थ डिपार्टमेंट के निर्देशों के अनुसार आयात किया जाना प्रतिबंधित है। प्रशासन ने कहा है कि निरीक्षण और वेयर हाउसिंग नियंत्रण और खोज और जांच विभाग के बीच प्रक्रियाएं हो गई हैं और संदिग्ध सामान को जब्त कर आपराधिक विभाग को भेज दिया गया है ताकि उस पर कानूनी कार्रवाई हो सके। kuwait dgca के जरिए घरेलू कामगारों की वापसी का ऐलान कर दिया गया था, जिससे कई महीनों से फंसे नागरिकों में खुशी की लहर दौड़ गई थी, मगर एक बार फिर कई बाधाओं के कारण उनकी वापसी और कुवैत में प्रवेश पर रोक लग गई है। प्रशासन के एक सूत्र ने बताया है कि घरेलू कामगारों की वापसी की योजना में बाधाएं और कई मुश्किलें हैं, जिसमें सबसे बड़ी दिक्कत कुवैत एयरवेज और जजीरा एयरवेज के लिए देश के हवाई क्षेत्र को नहीं खोल पाए, जिससे कुछ देशों ने कोटा बनाने और अपने स्थानीय हवाई यात्रियों को अपने देश से यात्रियों को उड़ान भरने की अनुमति देने की मांग की है। इसलिए अब तक केवल 28 घरेलू कामगार ही फिलीपींस से कुवैत आ सके हैं।